नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकी, आप देख रहे हैं Art Balaghat. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यहाँ पर हमने एक आंसू का फोटो लिया, लिया हुआ है और आज के टॉपिक में हम बात करेंगे कि नॉर्मली नेचुरल स्थान पर खींची हुई फोटो को कैसे correction करना होता है, इसमें कौन-कौन सी चीज़ हो सकती है, मैं कैसे इसमें यूज़ करूंगा और इस वाली फोटो को मैं कैसे डिफाइन करूंगा, इसमें कौन सी चीज़ आ सकती है, बिहाइंड the scenes इसमें कौन-कौन से टूल्स हैं, कौन से लेवल्स हैं, कौन से स्टेप्स हैं जिसको फॉलो करके आप बेहद ही शानदार इस टाइप्स का फोटो बना पाएंगे या फिर इस सॉफ्टवेयर को सीख सकेंगे, यूज़ कर पाएंगे। ज़्यादा चीज़ें समझनी है तो आप हमारी Official Website चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर कोई सवाल जवाब करने हो तो इंस्टाग्राम पे आओ, मैं आपसे बात करने की पूरी कोशिश करूंगा। अब हम बात करते हैं इस वाली चीज़ को मैंने कैसे बनाया और क्या है। यहाँ पर फर्स्ट वाले लेयर को डिलीट कर दूंगा, ये हमारी ओरिजिनल कॉपी है और इस कॉपी पे हमको वर्क करना है। कोशिश रहेगी कि मैं अपना बेस्ट दे सकूं। इस वाली चीज़ को ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ लेके आएंगे तो यहाँ से कॉपी हो जाएगी और ये डबल लेयर यहाँ पर क्लिक हो गया था इसलिए मैं इसे डिलीट कर देने वाला हूँ। तो देखेंगे, ध्यानपूर्वक चीज़ों को समझेंगे, बेहद ही आसान है, कोई भी हार्ड चीज़ नहीं होती है। तो यहाँ पर क्लिक रखने के बाद सबसे पहले मैं इसका ऑटो टोन चेक करूंगा। यहाँ से क्लिक करूंगा, इधर ऑटो टोन में फर्स्ट वाले लेयर पे रहते हुए बहुत ही ध्यानपूर्वक समझेंगे, कोई भी चीज़ बिल्कुल भी कठिन नहीं है, इसमें बेसिक तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। तो देखते हैं, यहाँ पे आएंगे और यहाँ ऑटो टोन में क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है, इसमें 50% चेंजेस आए हैं। यहाँ देखेंगे, इसमें आएंगे और यहाँ से इधर क्लिक कर दूंगा मैं सबसे पहले, तो ये चीज़ हो गई। अब इसके बाद इसका लेवल चेक करूंगा मैं। अगर मैं इस वाले लेयर पे रहते हुए इधर से सिलेक्ट करके यहाँ पर सिलेक्ट करूंगा लेवल पे तो ये चीज़ आ जाएगी और यहाँ से इसको सिलेक्ट ही रहने देने वाला हूँ। और यहाँ से इसको मैं चेक करने के बाद इधर से थोड़ा सा ड्रैग करूंगा, इधर से और इधर से भी ड्रैग करूंगा, इधर से बहुत ज़्यादा हो जाएगा, बहुत तेज, और यहाँ से इधर से थोड़ा सा, बस इतना काफ़ी है, इसको कट कर देने वाला हूँ। और यहाँ से वापस फिर एक बार क्लिक करूंगा और यहाँ पे इधर साइड क्लिक करूंगा और यहाँ से क्लिक रखूंगा और यहाँ से इधर पे थोड़ा सा क्लिक कर दूंगा, सॉरी इधर पे थोड़ा ड्रैग करूंगा, बस इतना काफ़ी है और यहाँ से कट कर देने वाला हूँ। अब दोनों ही ऑप्शन में यहाँ से इस दोनों तीनों लेयर को सिलेक्ट कर लेंगे कंट्रोल के बटन के साथ, या फिर इस वाले लेयर पे रहते हुए यहाँ से पूरा सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल जी भी कर सकते हैं, लेकिन मैं तीनों को सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ से इधर लेयर मर्ज में क्लिक कर दूंगा। ये लेयर मर्ज हो चुका है। अब यहाँ से आते हुए इधर पे आना है ब्राइटनेस, और इसको ब्राइटनेस कम करना है थोड़ा सा और कंट्रास्ट को थोड़ा सा बढ़ाना है। देखेंगे यहाँ पर इतना ज़्यादा भी नहीं बढ़ाना और यहाँ से इतना ज़्यादा भी कम नहीं करना है, बस यहाँ तक पर्याप्त है, 10-7% और यहाँ पे 7-8%, ये भी ये लगभग ये सही है। और यहीं इसी पे रहते हुए, इसी फर्स्ट वाले लेयर पे रहते हुए यहाँ पर आना हुई एंड सेचुरेशन, और इसको सेचुरेशन को थोड़ा सा बढ़ाना और हुई को भी थोड़ा सा बढ़ाना है, लगभग थोड़ा इतना बढ़ा देना है, इतना काफ़ी हो जाएगा।
इतना बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आठ परसेंट प्लस एट पॉइंट। और यहाँ से इधर पे आएंगे और यहाँ इधर पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इधर। सबसे पहले इसको फिट ऑन स्क्रीन कर लेता हूँ। अब यहाँ से मैं इधर पे आऊँगा और यहाँ से इधर क्लिक करूँगा और देखेंगे इस वाले फंक्शन पे आ जाएंगे और यहाँ से मैं इस वाले लेयर पे क्लिक रखूँगा। ध्यानपूर्वक पूरी चीज़ों को समझेंगे। ये एक पोर्ट्रेचर एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर है जिसको इंस्टॉल किया जाता है, प्लगइन है एक प्रकार का। ये ये फिल्टर में हम आपको बताए हैं बनाना कैसे कैसे यूज़ करना, इस टाइप्स का फिल्टर कैसे यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें लगभग मैंने बिहाइंड the process समझाया हुआ है कि कौन कौन सी चीज़ इस टूल्स में आती है, ये चीज़ बताया, लेकिन आप चेक करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। फिलहाल इस प्लगइन का यूज़ करना मैं बताता हूँ। इस चीज़ को मैंने और भी डिफाइन किया हुआ है, लेकिन फिलहाल अभी हम यहाँ पर क्लिक रखेंगे। इसका मोड नॉर्मल रख सकते हैं, हाई भी कर सकते हैं, आप अपनी मर्जी के अनुसार। यहाँ पर इसको ऐसे ही डिफॉल्ट रहने देंगे, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मुझे क्लिक करना होगा, इसमें क्लिक करूंगा और यहाँ पर फेस में किसी भी स्थान पर जिस जगह मुझे फिल्टर चाहिए उस जगह पे क्लिक कर दूंगा। फर्स्ट और सेकेंड टाइम जैसे भी मुझे एडजस्ट करना हो, और इसको थोड़ा सा कम कर दूंगा, अरे ओके कर दूंगा। लगभग ये चीज़ काम कर जाएगी और बहुत ही अच्छे से काम करती है। जैसा हम मैनुअली बनाते हैं, इधर फिल्टर में आके एम्बॉस वगैरह देके लेयर कॉपी बना के सेम वैसे ही काम करती है। और वापस इधर पे आएंगे और यहाँ से नेट इमेज में क्लिक कर दूंगा और इधर ओके। और अब देखेंगे ये फिल्टर ओपन हो चुका है। यहाँ पर इसको सेलेक्ट करूंगा और ऑटो प्रोफाइल में क्लिक कर दूंगा। हो सकता है चीजें बहुत फास्ट बता रहा हूं, ये प्लगइन यूज कर रहा हूं इसलिए आपके पास ये चीज ना हो तो भी मैं आपको बता दूं कि ऑलरेडी मैंने ये फिल्टर्स कैसे बनाना है, कैसे चलाना है, क्या क्या प्रोसेस है, सारी चीजें लगभग इसमें मैंने समझाया हुआ है। तो यहाँ देखेंगे बहुत ही तेज हो चुका है ये। तो इसके लिए कम करने के लिए इस वाली चीज को कम करेंगे और इधर साइड में इसको थोड़ा सा सेट करेंगे तो देखेंगे कि ये चीज ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। देखेंगे यहाँ से ये चीज देखें बिहाइंड the process ये कम हो चुका है, लेकिन फिर भी मैं और इसको थोड़ा सा डिफाइन करूंगा, यहाँ पे इसको थोड़ा सा और कम कर दूंगा और देखेंगे यहाँ से ये चीज़ बेस्ट हो रही है, धीरे धीरे बेस्ट हो जाएगी ये। और इसको थोड़ा सा और कम कर दूंगा मैं और इसको थोड़ा सा बढ़ा दूंगा और देखेंगे कि यहाँ पर कौन कौन सी प्रोसेस होने वाली है। देखेंगे लगभग बेहतर हो चुका है, इसको अप्लाई कर देंगे और यहाँ से बीस परसेंट या तीस परसेंट कम कर दूंगा इस वाले फिल्टर को। तो उससे क्या होगा कि नेचुरलिटी भी आएगी और बहुत ही बेस्ट हो पाएगा, लगभग मुझे ऐसा लगता है। यहां पर आएंगे फेड में, एडिट के बाद फेड रिड्यूस में और यहां से सेवेंटी फोर कर देते हैं, बस यहां पर्याप्त है। और देखेंगे कि बहुत ही शानदार तरीके से फोटो की क्लैरिटी आ चुकी है और यहाँ पर बहुत ही बेस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ से वापस इस वाले लेयर पे रहते हुए ब्राइटनेस को थोड़ा सा बढ़ा देंगे और यहाँ पर रहते हुए कर्व को थोड़ा सा बढ़ाने की कोशिश करूंगा मैं इधर पे और यहाँ थोड़ा सा उन्नीस बीस कर दूंगा, बस इतना काफी है। और आपको और एक चीज करनी होगी, यहाँ से आना है इस, इस वाले लेयर पे रहते हुए और ब्राइटनेस पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको सॉफ्ट लाइट में दे देना है। जैसे ही सॉफ्ट लाइट में दूंगा बहुत तेज हो जाएगा। इसको थोड़ा कम करने के लिए यहाँ से यहाँ से 24 और यहाँ से मैं इसको कम कर दूंगा इधर पे इतना, ये पर्याप्त है मेरे हिसाब से, बहुत फिक्स हो चुका है। और बहुत ही शानदार तरीके से देखेंगे आप कि सारी चीज़ें लगभग मैंने सेट करने के बाद एक नेचुरल फोटो को कैसे सेट करना था वैसे बिल्कुल मैंने सेट कर लिया। तो कैसा लगा यार ट्यूटोरियल, इसको यहाँ से यहाँ पे मर्ज कर देंगे, इस वाले लेयर पे आके मर्ज लेयर में दोनों मर्ज जाएंगे। देखेंगे ये चीज़ कैसी थी और ये चीज़ कैसी, कितना ज़्यादा और क्लियर और बेस्ट अंतर आ चुका है, देखेंगे आप। तो कैसा लगा यार ट्यूटोरियल कमेंट करके जरूर बताना, अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Art Balaghat को। अगर कोई भी चेक करना चाहते हैं, कोई भी चीज आर्टिकल पढ़ना हो, हिंदी मटेरियल चाहिए तो आप हमारी Official Website चेक कर सकते हैं। मैंने आपके लिए अपनी वेबसाइट में बहुत सारी चीजें डाला हुआ है, हिंदी में मटेरियल डाला हुआ है, सॉफ्टवेयर डाले हुए हैं, प्लगइन डाले हुए हैं, बहुत सारी एचडी वॉलपेपर्स वगैरह, पीएचडी, सारी चीजें लगभग आपको मिल जाएगी। लेकिन फिलहाल एजुकेशन पर्पस के लिए आपको हिंदी का मटेरियल देखना चाहिए तो Art Balaghat की Official Website पर जाओ और चेक करो वहां पर क्या-क्या चीजें हैं। मुझसे पर्सनली सवाल जवाब करना चाहते हो, बात करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर आओ, फॉलो कर लो, बात कर लो, मैं आपसे बात करने की पूरी कोशिश करूंगा। फिलहाल के लिए सिर्फ यही चीज थी। Thank you, धन्यवाद, जय भीम।